Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी RECOMBINATION in BACTERIA। BACTERIA में RECOMBINATION कैसे होता है, अगर हिंदी में बोले तो BACTERIA में पुनर्संयोजन कैसे होता है। First introduction, recombination is the rearrangement and reshuffling of genes resulting in new genotypes. बोला जा रहा है RECOMBINATION जो होता है, ये जो पुनर्संयोजन जो होता है, जीनों के पुनर्व्यवस्था, मतलब जीन का जो रीअरेंजमेंट किया जाता है, फिर किया जाता है या फिर फेरबदल जो होता है, जिसके परिणाम स्वरूप एक नया जीनोटाइप बनता है, उसी को पुनर्संयोजन या फिर RECOMBINATION कहा जाता है। मतलब अगर बोलने जाए तो जीनों का रीअरेंजमेंट करके जब जीनोटाइप, नया जीनोटाइप बनता है तो उसको RECOMBINATION कहा जाता है। Bacterial recombination is brought about by the transfer of genetic material from one bacterium to other. ये जो, अ, मतलब होता है ना जेनेटिक मटेरियल के द्वारा बैक्टीरियल RECOMBINATION जो होता है, ये होता कैसे है, तो जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफर करके एक BACTERIA से दूसरे BACTERIA में। The bacterium which denote the bacterium which donates the genetic material is called donor and the bacterium which receive it is called recipient. क्या होता है, जो BACTERIA जो डोनेट करता है, जो दान, दान करता है जेनेटिक मटेरियल का, उसे डोनर कहा जाता है, और ऐसे BACTERIA जो रिसीव करते हैं उसे रेसिपेंट कहा जाता है। उसका तो मेथड ऑफ RECOMBINATION, RECOMBINATION का मेथड मतलब प्रोसेस कैसे कंप्लीट होता है, तो recombination occurs in three methods they are. RECOMBINATION का जो ये मेथड जो है ये तीन मेथड में पूरा होता है। पहला कंजुगेशन, दूसरा ट्रांसफॉर्मेशन एंड थर्ड ट्रांसडक्शन। पहला है conjugation, the transfer of genetic material from one BACTERIA to other by the union of two cell is called conjugation. बोला जा रहा है कंजुगेशन में क्या होता है कि जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफ़र होता है एक BACTERIA से दूसरे BACTERIA में, दो सेल मिल के जब ये काम होता है तो उसको कंजुगेशन कहा जाता है। This was first reported by Lederberg and Tatum in Escherichia coli. ये जो मतलब ये जो कंजुगेशन का जो प्रोसेस है, रिपोर्ट सबसे पहले अगर किया गया था तो लेडरबर्ग और टैटम के द्वारा किया गया था। उन्होंने किया था एस्चेरिचिया कोलाई में ये चीज़ किया था। The two BACTERIA join together are called conjugants. जब दो BACTERIA ज्वाइन होते हैं एक साथ तो उसे कंजुगेंट्स कहा जाता है। Of the two BACTERIA, are one donate genetic material to the other cell and is called donor or male cell. The other cell that receive the genetic material of the donor is called recipient or female cell. बोला जा रहा है दो BACTERIA जो होते हैं जो ज्वाइंट होते हैं उसको कंजुगेंट तो कहते हैं, लेकिन जो मतलब दो BACTERIA में कोई एक BACTERIA डोनेट करता है जेनेटिक मटेरियल को, जो डोनेट करता है डेट मीन्स जो मतलब दान देता है, ट्रांसफर देता है, उसको डोनर कहा जाता है या फिर मेल सेल कहा जाता है। और जो रिसीव करता है जेनेटिक मटेरियल को उसे डोनर कहा जाता है या फिर उसे, सॉरी, जो मतलब जेनेटिक मटेरियल को जो रिसीव करता है डोनर से उसे रेसिपेंट कहा जाता है या फिर फीमेल सेल कहा जाता है।
The male cell bear sex pili but the female cell has no pili. Male cell में जो आता, मेल सेल में जो होता है सेक्स पिली होता है, बट फीमेल में जो होता है किसी भी तरह का पिली नहीं पाया जाता है। The genes for sex pili occur in a circular plasmid of male cell. ये जो सेक्स पिली जो पाया जाता है जीन्स के लिए वो मेल में पाए जाते हैं और वो सर्कुलर प्लाज्मिड के रूप में रहते हैं। Hence the male cell is called F plus cell and the female cell lacking the plasmid is called F minus cell. Male cell में क्या होता है, सेक्स पिली पाया जाता है, इसलिए उसे एफ प्लस सेल से डिनोट कर सकते हैं। और जो फीमेल जो होता है उसमें सेल लेकिंग होता है, प्लाज्मिड नहीं होता है, जिस वजह से उसको एफ माइनस सेल के रूप में उसे डिनोट कर सकते हैं। उसके बाद ये फिगर आपको यहाँ पे कंजुगेशन का दिखाना है। सेकेंड है ट्रांसफॉर्मेशन। ये क्या होता है? Some bacteria when cultured in the presence of killed cell और free DNA acquire some genetic material for the culture and the show some new character. बोला जा रहा है कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जिन्हें कल्चर्ड किया जाता है, जिन्हें रखा जाता है किल्ड सेल के प्रेजेंस में या फिर फ्री डीएनए के प्रेजेंस में उनको रखा जाता है, ताकि क्या हो सके, उससे जेनेटिक मटेरियल प्राप्त हो सके और एक तरह से नया कैरेक्टर को मतलब दिखा सके, बन सके। This process is called bacterial transformation. उस प्रोसेस को बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन कहा जाता है। This was first observed by Griffith, Griffith in 1928 in the culture of Diplococcus pneumoniae, है ना। इसी में इसको जो मतलब ये जो प्रोसेस है ट्रांसफॉर्मेशन, इसको ऑब्जर्व किया गया था सबसे पहले ग्रिफ्थ के बारे में 1928 में इन्होंने किया था और ये कल्चर किए थे डिप्लोकोकस निमोनी को। उसके बाद है transduction. The transfer of genetic material from one bacteria to another, another through bacteriophage is called transduction. Transduction एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जेनेटिक मटेरियल का ट्रांसफर होता है एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में बैक्टीरियोफेज के द्वारा। उस प्रोसेस को ट्रांसडक्शन कहा जाता है। During this process the host gene picked up by the phage is injected to the bacteria. इस प्रोसेस के दौरान होस्ट जीन क्या करता है, पिक किया जाता है होस्ट जीन को, एक तरह से इंजेक्टेड किया जाता है बैक्टीरियम में, मतलब बैक्टीरिया में उसे डाला जाता है। Therefore the new bacterium show some character of the old host of the phage virus. जिस वजह से क्या होता है, जो इंजेक्टेड किया जाता है, जिस वजह से नए करेक्टर जो होता है, नया बैक्टीरिया जो होता है, वो कुछ स्पेशल करेक्टर दिख-, दिखाते हैं ओल्ड होस्ट के। बस यहीं तक आपको लिखना है इसमें।